हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है ओम्स लॉ। लास्ट लेक्चर तक हम लोगों ने काफ़ी सारे कंसेप्ट्स पढ़े, है ना, करंट ELECTRCITY के बहुत सारे कंसेप्ट्स हम लोगों ने क्लियर किए। ओके, तो अब ये नया टॉपिक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये क्लास टेंथ में ऑलरेडी आप लोगों को आ चुका है, है ना। फिर भी हम लोग एकदम बेसिक से लेंगे। ओके, ओम्स लॉ का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है? It relates potential difference and current flowing through the circuit, है ना। ये क्या करता है, जो सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया उसको करंट से रिलेट करते हैं। करंट यानी क्या था, मतलब सॉरी, करंट का रीजन क्या था, करंट फ्लो होने का रीजन क्या था, पोटेंशियल डिफरेंस था, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस और करंट में रिलेशन होना चाहिए, उसको रिलेट करने वाला लॉ बोले तो ओम्स लॉ। ओके, तो हम लोग शॉर्ट में देखेंगे यहाँ पे कि क्या होता है। अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है V that is directly proportional to I. Okay, जितना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करोगे उतना ज्यादा करंट फ्लो होगा। ओके, या फिर जितना ज्यादा करंट फ्लो हो रहा है इसका मतलब उतना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस है। जितना ज्यादा करंट फ्लो हो रहा है उतना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस है, जितना कम करंट फ्लो हो रहा है उतना कम पोटेंशियल डिफरेंस है। अब रूल क्या है, जब जब भी प्रोपोर्शनलिटी साइन हटता है तो क्या आता है, एक कांस्टेंट आता है, और वो कांस्टेंट जो है वो है यहाँ पे आर। वो कांस्टेंट क्या है यहाँ पे, आर। इस आर को हम लोग कहते हैं resistance of the conductor, conductor का resistance. Okay, V is equal to I R, Veer <laughs> है ना, Veer, V is equal to I R. Okay, समझ में आया सबको? तो V is equal to I R, ये हो गया formula of Ohm's law. Okay, clear with this? अब इसको है ना अगले बार जब भी तुम देखो तो इमेजिन किस तरीके से करो। देखो सपोज फॉर एग्जाम्पल ये रेजिस्टेंस का फॉर, आ, ये है, क्या बोलते हैं, सिंबल है, ये तुमने पढ़ा है, ये है रेजिस्टेंस आर। ओके, इससे करंट फ्लो हो रहा है आई, क्या फ्लो हो रहा है, करंट आई। तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस होगा। रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस होगा या पोटेंशियल ड्रॉप होगा। क्या होगा, पोटेंशियल ड्रॉप, क्योंकि जब ये यहाँ से निकला तो यहाँ पे पोटेंशियल बहुत ज्यादा था और जब यहाँ तक पहुँचा पोटेंशियल ड्रॉप हो गया, और वो पोटेंशियल का ड्रॉप V1 one minus V two, जिसको अपन ने क्या बोला है, V, इतना पोटेंशियल का ड्रॉप हुआ, ड्रॉप हुआ। ओके, वो होता है I R.
ठीक है, समझ में? इसको समझने के लिए एक एनालॉजी देता हूं, वो एनालॉजी से समझो, ठीक है। अब इमेजिन करो ये एक रास्ता है, ठीक है, ये रास्ते में एक इंसान यहां पे खड़ा है, इसकी एनर्जी यहां पे E1 है, ठीक है, उसको यहां जाना है, यहां से यहां जाना है, तो क्या हो गया, रास्ते में इमेजिन करो इस तरीके के गड्ढे हैं, बहुत सारे गड्ढे हैं, और ये इतने बड़े गड्ढे हैं कि उसको नीचे उतरना पड़ेगा, फिर ऊपर चढ़ना पड़ेगा, फिर नीचे उतरना पड़ेगा, फिर ऊपर चढ़ना पड़ेगा, नीचे उतरना ऊपर चढ़ना, नीचे उतरना ऊपर चढ़ना, इस तरीके से वो जा सकेगा। नहीं तो तुम बोलोगे सर ये गड्ढा है, वो डायरेक्टली कूदी, कूदी मार देगा, यहां से छलांग लगा देगा। नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा अलाउड नहीं है। इतने बड़े गड्ढे कि वो छलांग लगा ही नहीं सकता है, वो नीचे उतर रहा है, ऊपर चढ़ रहा है, नीचे उतर रहा है, ऊपर चढ़ रहा है। फिर जब वो यहां पहुंचा, यहां जब वो पहुंचा तो उसको है ना बहुत सारा स्वेट आ चुका था, है ना, ये उसके बाल नहीं है, स्वेट है, sweat. Okay, sweat actually blue colour से बताना चाहिए, है ना। ये स्वेट आ गया उसको, बहुत सारा स्वेट आ गया है, पसीना पसीना हो गया है वो। और अब मैं अगर पूछा क्या इसकी एनर्जी आज भी E1 है, तो तुम क्या बोलोगे, नहीं, इसकी एनर्जी E2 है, इसकी एनर्जी E2 है, ठीक है, समझ में आया? तो ये जो इंसान है, ये इंसान रिप्रेजेंट करता है करंट। क्या रिप्रेजेंट करता है? Current. V E one represent करता है potential V one, E two represent करता है मतलब एनर्जी टू रिप्रेजेंट करता है पोटेंशियल टू। तो पोटेंशियल ड्रॉप हो गया, पोटेंशियल क्या हो गया, ड्रॉप हो गया। लेकिन इंसान आधा हुआ क्या? नहीं, इंसान तो आज भी उतना ही है ना, सिर्फ उसकी एनर्जी कम हुई है। वैसे ही यहां पे करंट आज भी यहां से जब फ्लो होगा वो I current he flow होगा। कितना करंट फ्लो होगा? I current flow होगा। और पोटेंशियल डिफरेंस कितना रहेगा? V, resistance रहेगा आर। पोटेंशियल ड्रॉप होने वाला है, यहां जो पोटेंशियल है उससे कम पोटेंशियल यहां रहेगा, तो इसको हम लोग कभी-कभी पोटेंशियल ड्रॉप भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? पोटेंशियल ड्रॉप या फिर पोटेंशियल डिफरेंस। और पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला क्या है? Current multiplied by resistance, current multiplied by resistance. जितना ज्यादा रेजिस्टेंस रहेगा उतना ज्यादा पोटेंशियल ड्रॉप बनेगा। ये दूसरा कंसेप्ट हो गया समझने का ओम्स लॉ को। Are we clear with this? हाँ, ध्यान में आया सबको? तो V is equal to I R, ठीक है। अब रेजिस्टेंस जो है इसके बारे में कुछ पढ़ेंगे अब अपन। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस क्या होता है? Resistance is nothing but the property of conductor. याद रखना ये क्या है, कोई भी कंडक्टर की प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर। तो दुनिया में अलग-अलग कंडक्टर्स का अलग-अलग रेजिस्टेंस है, है ना। दुनिया में अलग-अलग कंडक्टर्स का अलग-अलग रेजिस्टेंस है। तो फिर रेजिस्टेंस डिपेंड भी करता है। तो रेजिस्टेंस डिपेंड्स ऑन, ओके, सब में पहला चीज वो ये है, it depends on dimensions of conductor. किस पे डिपेंड करता है? डायमेंशंस ऑफ कंडक्टर पे, यानी लेंथ एंड एरिया पे डिपेंड करता है। कंडक्टर के लेंथ और एरिया पे रेजिस्टेंस डिपेंड करता है, यानी अलग-अलग लेंथ के कंडक्टर्स का अलग-अलग रेजिस्टेंस रहेगा। यानी आज कॉपर तुम्हारे पास में इतना है, कल तुमने कॉपर बड़ा वाला कॉपर कॉपर वायर लिया तो उसका रेजिस्टेंस अलग रहेगा। तो resistance depends on dimensions of conductor which are nothing but length and area. कुछ बुक्स में क्या बोला है, पहला पॉइंट बोला है लेंथ ऑफ कंडक्टर, दूसरा पॉइंट बोला है एरिया ऑफ कंडक्टर। मैंने लेंथ एंड एरिया को दोनों मिला के क्या बोल दिया, डायमेंशंस ऑफ कंडक्टर। दूसरा, it depends on nature of conductor. Conductor के नेचर पे डिपेंड करता है, मतलब कॉपर का रेजिस्टेंस, कॉपर के कंडक्टर का रेजिस्टेंस अलग रहेगा और सेम लेंथ सेम एरिया के आयरन के कंडक्टर का रेजिस्टेंस अलग रहेगा। ओके, लेंथ एरिया सेम है लेकिन एक कॉपर है एक आयरन है, तो दोनों का रेजिस्टेंस अलग। ओके, एल्यूमिनियम है तो और अलग। तो it depends on nature, nature of material, है ना, नेचर ऑफ मटेरियल बोल सकते हैं, नेचर ऑफ कंडक्टर बोल सकते हैं। तीसरा, it depends on temperature of conductor. किस पर डिपेंड करता है? टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर पे। ओके, टेम्परेचर बदला रेजिस्टेंस बदलता है। द रीजन इज कि टेम्परेचर बदलने से इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट में फर्क आता है, उनकी काइनेटिक एनर्जी चेंज होती है, कोलिजन्स होते हैं, तो फिर टेम्परेचर के हिसाब से रेजिस्टेंस भी चेंज होगा। ठीक है, अब टेम्परेचर के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब हम इसके, इसके ऊपर आएँगे कि टेम्परेचर के हिसाब से रेजिस्टेंस कैसे चेंज होता है। ओके, तो इसके लिए एक फॉर्मूला याद रखना है अपने को। द रीजन इज कि वो, आ, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट से आया हुआ है, मतलब उसका कोई ऐसा अपने को प्रूफ नहीं देखना है अपने को, अपने को सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है। Resistance at any temperature T, resistance at any temperature theta बोल सकते हैं या फिर थीटा बोल सकते हैं, is equal to resistance at zero degree Celsius, zero degree Celsius R naught, bracket में one plus alpha delta theta. Thermal properties में कुछ इस तरीके के प्रॉब्लम्स देखे, आ, आ, फॉर्मूलेज देखे थे, L is equal to L naught bracket में one plus alpha delta theta, है ना, A is equal to A naught bracket में one plus beta delta theta, है ना। थर्मल प्रॉपर्टीज में देख चुके हैं हम लोग। वैसा ही यहाँ पे फॉर्मूला है रेजिस्टेंस का, R theta is equal to R naught bracket में one plus alpha delta theta. हम लोग एक एक करके समझते हैं।
ये टर्म क्या है? ये टर्म है रेजिस्टेंस एट टेम्परेचर थीटा। ये टर्म क्या है? ये है resistance at zero degree Celsius. ये टर्म क्या है? Temperature coefficient of resistance, and this is rise in temperature, rise in temperature. ठीक है, इसके ऊपर बहुत सारे अपन न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करेंगे तो अब तब अपने को क्लियर हो जाएगा। क्लियर विद दिस? हाँ, समझ में आया सबको यहाँ तक? तो रेजिस्टेंस के बारे में इतना याद रखना है। और कौन सी कौन सी बातें अपने को याद रखना है, वो ये है कि इसका एसआई यूनिट, इसका एसआई यूनिट ओम्स है, ओम है ना। और दूसरा इसके अंदर एक चीज अपने को याद रखना है, इसका dimension, dimension of R, dimension of R कैसे निकालेंगे? Dimension of V upon dimension of I से निकालेंगे। डायमेंशन ऑफ वी कैसे निकालेंगे? डायमेंशन ऑफ वी इज, ये याद रखना, ये एक ही मेथड है जहां से अपन निकाल सकते हैं, वर्क का डायमेंशन अपॉन चार्ज का डायमेंशन, है ना। और डायमेंशन ऑफ करंट तो मालूम ही है क्योंकि वो फंडामेंटल क्वांटिटी है, तो उसका डायमेंशन तुमको, ये तुम्हारे लिए होमवर्क है, ये कैलकुलेट करके रख लेना। ये एक मेथड ही है रेजिस्टेंस का डायमेंशन याद रखने का। ओके, we by आई का, वी का कैसे निकालना, डब्ल्यू बाई क्यू से। ओके, इसके अलावा कोई मेथड नहीं है, मुझे तो नहीं याद आता है, इससे सिंपल मेथड कोई होगा। ओके, तो ये याद रखना है रेजिस्टेंस के बारे में। ओके, इतनी सारी चीजें क्लियर हो गई। अब, अब नेक्स्ट टॉपिक जो है अपना वो है रेजिस्टिविटी, या फिर इसका दूसरा नाम याद रखना स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। ये हेडिंग है अपना अगला, रेजिस्टिविटी या फिर स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, ये क्या होता है? ओके, अब हम लोगों ने देखा कि रेजिस्टेंस ये लेंथ और एरिया पे डिपेंड कर रहा है। ओके, रेजिस्टेंस लेंथ पे डिपेंड कर रहा है और एरिया पे डिपेंड कर रहा है। एक्सपेरिमेंट से ये पता चला कि resistance is directly proportional to length, resistance is directly proportional to length and inversely proportional to area, है ना। पिछले लेक्चर में मैंने बताया कि वो लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, एरिया पे भी डिपेंड कर रहा है। तो कैसे डिपेंड कर रहा है वो इस लेक्चर में अभी बताया, इस पिछले लेक्चर में नहीं, पिछले स्लाइड में, सॉरी पिछले स्लाइड में। तो इस स्लाइड में मैं बता रहा हूं कि वो कैसे डिपेंड कर रहा है, कैसे डिपेंड कर रहा है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया है। जब जब भी प्रोपोर्शनलिटी हटता है तो दुनिया का दस्तूर है, दुनिया का रूल है क्या कि वहां पे आएगा एक कांस्टेंट, और वो कांस्टेंट आया rho, rho R H O rho. इस रो को हम लोगों ने बोला रेजिस्टिविटी और सॉरी और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी या फिर स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कहा अपन ने उसको। अब ये भी क्या, ये मतलब ये क्या है अब, again this is also the property of conductor, conductor, sorry property of conductor है। जैसे रेजिस्टेंस ये प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर था, ये भी प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर है। मतलब ये किसी भी कंडक्टर के बारे में बताएगा, अपने को आइडिया देगा, या किसी भी मटेरियल के बारे में देगा कि वो कंडक्टर है, इंसुलेटर है, and all and all and all, ठीक है। अब इसकी खास बात क्या है, इसके अंदर अपने को याद रखना है, इट डिपेंड्स ऑन, सबसे पहला चीज, it depends on nature of conductor, है ना। यानी इसका मतलब ये है कि कॉपर की रेजिस्टिविटी अलग है, आयरन की रेजिस्टिविटी अलग है, एल्यूमिनियम की रेजिस्टिविटी अलग है। तो जैसे जैसे जिस प्रकार का कंडक्टर रहेगा उस प्रकार से उसकी कंडक्टिविटी रहेगी, सॉरी रेजिस्टिविटी रहेगी। Also it depends on temperature of conductor. किस पे डिपेंड कर रहा है ये? टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर पे। जैसे जैसे टेम्परेचर बदलेगा वैसे वैसे रेजिस्टिविटी भी बदलेगी। ओके, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहां पे it is independent, it is independent of dimensions of conductor. वो कंडक्टर के डायमेंशंस पे डिपेंड नहीं करता, मतलब ना ही वो लेंथ पे डिपेंड करता है, ना ही वो एरिया पे डिपेंड करता है। कौन? रेजिस्टिविटी। यानी इसका मतलब ये है कि ये एक कॉपर का कंडक्टर है, ये अलग कॉपर का कंडक्टर है, ये दो कॉपर के कंडक्टर है। इसका रेजिस्टेंस R1 रहेगा तो इसका रेजिस्टेंस R2 रहेगा। रेजिस्टेंस अलग-अलग रहेंगे, दो भले ही दोनों कॉपर के हैं। रेजिस्टेंस क्यों अलग-अलग है? क्योंकि दोनों का लेंथ भी अलग है, एरिया भी अलग है। लेकिन इसकी रेजिस्टिविटी रो है तो इसकी रेजिस्टिविटी भी रो रहेंगी। द रीजन इज कि दोनों कॉपर है। समझ में? तो इंडिया में मिलने वाले कॉपर का लेट अस इमेजिन करो कि वही कॉपर है तो जो अमेरिका में है और जो इंडिया में है, तो दोनों कॉपर्स का क्या सेम रहेगा? रेजिस्टिविटी सेम रहेगा। ओके, लेकिन दोनों कॉपर का टेम्परेचर शायद अलग-अलग रह सकता है, अमेरिका में ठंडा है, यहां गर्म है, तो यहां पे रेजिस्टिविटी बदल जाएगी क्योंकि रेजिस्टिविटी टेम्परेचर पे भी डिपेंड कर रही है। ओके, और रेजिस्टिविटी से एक इंपॉर्टेंट चीज अपने को पता चलेंगी कि जितनी रेजिस्टिविटी ज्यादा है, जितनी रेजिस्टिविटी ज्यादा रहेगी उतना अच्छा कंडक्टर, वो उतना अच्छा कंडक्टर नहीं रहेगा, वो रहेगा बैड कंडक्टर। और जितनी रेजिस्टिविटी कम रहेगी वो रहेगा गुड कंडक्टर।
यानी इंसुलेटर्स की, किसकी? इंसुलेटर्स की रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि वो बैड कंडक्टर होते हैं, है ना? और कंडक्टर्स मतलब मेटल्स मेटल्स की रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है क्योंकि वो गुड कंडक्टर होते हैं। ठीक है, चलो और कुछ बातें इसके बारे में, इसके एसआई यूनिट के बारे में बात करते हैं। एसआई यूनिट, अब रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला यहाँ से आ गया आर ए बाई एल। भले ये फॉर्मूला दिख रहा है, तुम बोलोगे सर रेजिस्टिविटी एरिया पे डिपेंड कर रहा है, रेजिस्टिविटी लेंथ पे भी तो डिपेंड कर रहा है। नहीं, वो कांस्टेंट है। अपन सिर्फ फॉर्मूला इसीलिए लिखे क्योंकि अपने को यूनिट निकालना है, क्योंकि ए एल ऐसे चेंज हो गए कि आर भी चेंज होगा, सच that दोनों का इफेक्ट कैंसिल हो जाएगा। मतलब ए बाय एल अगर डबल हुआ मतलब आर हाफ हुआ होगा, ए बाय एल अगर डबल हुआ होगा तो आर हाफ हुआ होगा, तो उनका इफेक्ट कैंसिल हो गया। तो एसआई यूनिट जो है इसका वो है ओम मीटर, ओम मीटर। समझ में आया सबको? क्लियर है सबको ये चीज? तो ये बात याद रखना है। अब इसका डायमेंशन निकालना है तो ओम का डायमेंशन पिछले बार निकाला, उसको बस L1 से मल्टीप्लाई कर दो। ओम का डायमेंशन तो पिछले स्लाइड में निकाल लिया अपन ने, है ना? क्लियर है सबको ये रेजिस्टिविटी के बारे में? अब रेजिस्टिविटी के लिए लास्ट पॉइंट याद रखना है, क्योंकि ये टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है, क्योंकि ये टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है तो इसका इक्वेशन होना चाहिए टेम्परेचर का। तो टेम्परेचर का इक्वेशन है rho at any temperature theta that is equal to rho naught bracket में one plus alpha delta theta. अरे सही बात है ना, ये तो पिछले बार जैसे ही आ गया अपना, पिछले बार का इक्वेशन भी तो ऐसे ही था ना, पिछले बार का इक्वेशन यानी ये रेजिस्टेंस वाला इक्वेशन भी तो यही था। Rho theta is resistivity at temperature theta, rho naught is resistivity at zero degree Celsius, zero degree Celsius, kelvin नहीं बेटा, केल्विन नहीं बोलने का, it is zero degree Celsius. Alpha is temperature coefficient of resistance and delta theta is rise in temperature. बाकी सब वही है, सब वही है, सिर्फ ये एक दो चेंज हुए है। आसान, हाँ क्लियर है सबको? ओके। इसमें एक और बात याद रखना है, जी एक फॉर्मूला है जो मैंने नहीं लिखा है यहाँ पे स्लाइड, मतलब हेडिंग नहीं आएगा, तो G is equal to one by R and sigma is equal to one by rho. Okay, इस जी को हम लोग कहते हैं कंडक्टेंस और इसको हम लोग बोलते हैं कंडक्टिविटी। ओके, इसका एसआई यूनिट आएगा वन बाय ओम या फिर ओम इनवर्स या फिर सीमन। ओके क्लियर। इसका एसआई यूनिट, इसका एसआई यूनिट आएगा वन बाय ओम मीटर या फिर ओम मीटर इनवर्स या फिर सीमन पर मीटर। ओके, सीमेन। ओके, इस पे, इस, इस नाम पे तो दुनिया में बहुत बड़ी इलेक्ट्रिक की कंपनी है एक, है ना, सीमेन करके एक इलेक्ट्रिक की कंपनी है, इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनी है। ओके, इंजीनियरिंग करोगे तो ध्यान में आएगा, <laughs> इलेक्ट्रिकल करोगे तो और अच्छे से ध्यान में आएगा। तो ये समझ में आया सबको रेजिस्टिविटी का कंसेप्ट आज तक के जितना पढ़ा अपन ने? ओके, क्लियर विद दिस, सभी को ध्यान में? ओके, अब देखो एक न्यूमेरिकल ले लेते हैं। Resistance of conductor is 2 ohm at 20 degree Celsius, find the resistance at 0 degree Celsius and 100 degree Celsius given alpha है, ठीक है। अब रेजिस्टेंस एट 20 डिग्री, यानी इसको मैं लिखूंगा आर ट्वेंटी, टू ओम है, ठीक है। अल्फा, अब पहला 0 डिग्री सेल्सियस पे निकाल लेते हैं। अल्फा कितना है? 0.004 पर डिग्री सेल्सियस। अरे हाँ, इसका यूनिट बताना रह गया था, अल्फा का यूनिट ध्यान में रख लो, पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। डेल्टा थीटा, डेल्टा थीटा कितना लेना? जीरो, ट्वेंटी माइनस जीरो लेंगे अपन यहाँ पे, तो 20 डिग्री सेल्सियस। बस कुछ नहीं, आसान सा इक्वेशन है। R twenty is equal to R zero bracket में one plus alpha delta theta, है ना। आर ट्वेंटी कितना है? 2, that is equal to R naught bracket में one plus zero point zero zero four into twenty, है ना। तो 2 is equal to R naught bracket में वन प्लस कितना आएगा ये, ये हो गया zero point zero four into two यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट। तो देयरफॉर are not कितना हो गया? Two upon one point zero eight. इसको सॉल्व कर लो, है ना। इसको सॉल्व करने के लिए कैसे करोगे इसको, ये हो गया two hundred upon one zero eight, two hundred ज़ा टू फिफ्टी फोर ज़ा, यानी वन पॉइंट समथिंग आएगा, वन पॉइंट समथिंग, क्योंकि 50 रहा तो 2 आता है आंसर, तो 54 है तो वन पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, है ना। तो मैं इसको और भी अगर सॉल्व करना है तो ये हो गया 50 ज़ा, ये हो गया 27 ज़ा, ठीक है। 50 बाई ट्वेंटी सेवन सॉल्व कर लेना, ओके, 50 बाई ट्वेंटी सेवन, क्लियर। तो ये सॉल्व कर लो घर पे। अब रेजिस्टेंस एट 100 डिग्री सेल्सियस, तो फॉर्मूला अब रेजिस्टेंस एट 100 डिग्री सेल्सियस अपने को निकालना है। अब इसके लिए डेल्टा थीटा अपन क्या लेंगे, 100 लेंगे, ठीक है। अब इसके लिए resistance at 100 is equal to resistance at 0 bracket में 1 plus alpha delta theta. Resistance at 100 is equal to resistance at 0 कितना है, 50 बाई ट्वेंटी सेवन, 1 प्लस 0.004 इंटू 100। तो resistance at 100 is equal to 50 by twenty seven into ये हो गया 0.4 यानी हो गया 1.4, है ना। तो 50 इंटू 1.4 इज 70, upon twenty seven, इसको सॉल्व कर लो, seventy by twenty seven solve कर लो, है ना, टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा, क्योंकि थ्री ज़्यादा तो एट्टी वन होता है, टू पॉइंट समथिंग आएगा, है ना। तो यहाँ से हम लोग क्या समझे कि देखो रेजिस्टेंस एट जीरो आ रहा है one point something, resistance at twenty आ रहा है टू, और रेजिस्टेंस एट हंड्रेड आ रहा है टू पॉइंट समथिंग, है ना। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे रेजिस्टेंस भी बढ़ रहा है। ये खास बात होती है कंडक्टर की, टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ता है। ओके, समझ में आया सबको ये चीज? ये सॉल्व कर लेना है सभी ने। Okay, a silver wire has resistance 2.1 ohm at 30 degree Celsius and 2.6 ohm at 100 degree Celsius. Determine the temperature coefficient of resistance of silver. Okay, तो रेजिस्टेंस 2.1 पे कितना है? सॉरी, रेजिस्टेंस 30 पे कितना है? सॉरी, रेजिस्टेंस 30 पे है 2.1 ओम, रेजिस्टेंस 100 पे है 2.6 ओम्स। ठीक है, अब इसके लिए डेल्टा थीटा लेंगे हम लोग 30 और इसके लिए डेल्टा थीटा लेंगे हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस। पहला इक्वेशन क्या आएगा? R thirty is equal to R naught bracket में 1 प्लस अल्फा डेल्टा थीटा, यानी 2.1 is equal to R naught bracket में 1 प्लस 30 अल्फा, है ना, डेल्टा थीटा इसके लिए डेल्टा थीटा डाला 30 तो 30 अल्फा। फिर दूसरा इक्वेशन लिखेंगे R hundred is equal to R naught bracket में 1 plus alpha delta theta. R hundred कितना है? 2.6 is equal to R naught, है नहीं ना हमारे पास में आर नॉट लिखा 1 प्लस, उसके लिए डेल्टा थीटा कितना है 100, तो यहाँ पे 100 अल्फा आएगा। अब अपने को चाहिए अल्फा, तो डिवाइड कर दो ये दोनों इक्वेशन को, तो 2.6 अपॉन 2.1 इसको इससे डिवाइड किया, that is equal to R naught bracket में 1 plus 100 alpha upon R naught bracket में 1 plus 30 alpha. R naught R naught cancel, है ना, तो 26 upon 21 is equal to 1 plus, है, क्यों कर रहे हैं हम लोग, 100 अल्फा अपॉन 1 प्लस 30 अल्फा। अब ये इक्वेशन को सॉल्व कर लेना है, है ना। कैसे सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, है ना। तो 26 plus 26 into 30 alpha is equal to 21 plus 21 into 100 alpha, ठीक है। ये इधर गया, ये इधर गया, तो 26 minus 21 is 5, 26 minus 21 is 5, तो यहाँ पे कितना हो गया 2100 अल्फा माइनस, इसको अगर सॉल्व किया तो 30, 3 6 18, 1 कैरी, 3 2 6, 780 अल्फा, तो अल्फा कितना हो गया? Five upon two one zero zero minus seven eighty, है ना? तो five upon two one zero zero minus seven eight zero zero ten minus eight two one carry twenty one minus eight thirteen, है ना? तो one three two zero पर डिग्री सेल्सियस, इसको अप्रोक्सीमेटली सॉल्व कर लेना, है ना? तो five upon one three two zero, ठीक है? समझ में आया सबको? आसान क्वेश्चन था ये। हाँ, तो ये हो गया temperature coefficient of silver. The temperature, uh, the resistors with temperature coefficient alpha 1 and alpha 2 are having resistance R1 and R2 at 0 degree Celsius connected in series, है ना? एक है R1, दूसरा है R2। Calculate the temperature coefficient of compound resistance. Compound यानी दोनों को कंबाइन करके, let us से R, okay, इसको अल्फा इक्विवेलेंट बोलेंगे, इसका अल्फा 2 दिया हुआ है, इसका अल्फा 1 बोला है। Okay, now R is equal to R1 plus R2, sorry R1 dash बोलूंगा इसको मैं, हाँ ठीक है। तो R is equal to R one dash बोलेंगे क्योंकि टेम्परेचर थीटा पे, तो ये कितना आएगा, R is equal to R naught bracket में 1 plus alpha equivalent delta theta that is equal to R one dash की जगह क्या लिखेंगे, आर वन ब्रैकेट में 1 plus alpha one delta theta plus R two dash की जगह क्या लिखेंगे, आर टू ब्रैकेट में 1 plus alpha two delta theta, ठीक है। अब are not यानी क्या रहेगा, R naught, sorry R naught that is equal to R one plus R two, तो सब्सटीट्यूट करेंगे R one plus R two bracket में 1 plus alpha equivalent delta theta is equal to brackets open R one plus R one alpha one delta theta plus R two plus R two alpha two delta theta, ठीक है। ब्रैकेट्स ओपन कर देंगे तो R one plus R one alpha equivalent delta theta plus R two plus R two alpha equivalent delta theta that is equal to R one plus R one alpha one delta theta plus R two plus R two alpha two delta theta, ठीक है। R one R one cancel हो गया, R two R two cancel हो गया, ठीक है। अब सब में से डेल्टा थीटा वैसे भी कैंसिल हो गया, जो बच गया उसमें से डेल्टा थीटा चला गया, तो अल्फा इक्विवेलेंट ये दो में से अल्फा इक्विवेलेंट कॉमन निकाला तो क्या मिला, अल्फा इक्विवेलेंट कॉमन निकला, ब्रैकेट में बचा R one plus R two that is equal to, यहाँ क्या बचा R one alpha one plus R two alpha two. तो therefore alpha equivalent is equal to R one alpha one plus R two alpha two upon R one plus R two. ठीक है, तो ये हो गया alpha equivalent of series connected resistance. ये फॉर्मूला याद रखो, alpha one alpha two, R one alpha one plus R two alpha two upon R one plus R two. ठीक है, समझ में आया? अब स्वाभाविक सा बात है, अगला क्वेश्चन तो तुमको ध्यान में ही आया होगा, वो है कौन सा? पैरेलल का, कनेक्टेड इन पैरेलल। तो कनेक्टेड इन पैरेलल में one by R equivalent is equal to one by R one dash plus one by R two dash आएगा, है ना। तो यहाँ पे one by R equivalent dash, sorry dash ये था, आर इक्विवेलेंट ब्रैकेट में one plus alpha equivalent delta theta that is equal to one by R one dash की जगह क्या आएगा, आर वन ब्रैकेट में one by alpha one delta theta plus ये आएगा one by R two dash की जगह क्या आएगा, one by R two plus alpha two delta theta. ठीक है, अब आर इक्विवेलेंट अपने को फॉर्मूला मालूम है, R equivalent is equal to R one R two upon R one plus R two. Parallel में पता होता है ना ये इक्वेशन, तो ये सब्सटीट्यूट करेंगे तो वहाँ पे अगर सब्सटीट्यूट किया तो वो आएगा R one plus R two upon R one R two one by alpha equivalent delta theta that is equal to one by R one one sorry one by R one plus sorry R one bracket में one by alpha one delta theta plus one by R two bracket में one plus alpha two delta theta. है सिंपल। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो है ये टर्म्स यहाँ पे बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन लगाएँगे। ओके, तो बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन कैसे लगाएँगे हम लोग, one plus alpha one upon one plus alpha delta theta is one plus alpha delta theta to the power minus one. अब अगर सपोज अल्फा डेल्टा थीटा बहुत छोटा है तो माइनस वन सामने आ जाएगा, तो it becomes one minus alpha delta theta, है कि नहीं। तो one upon one plus alpha delta theta can be written as, sorry one plus alpha delta theta can be written as one minus alpha delta theta. Binomial expansion, क्योंकि ये बहुत टर्म छोटा है, क्योंकि अल्फा की वैल्यू बहुत छोटी होती है ना, अल्फा की वैल्यू बहुत छोटी होती है, तो बाइनोमियल एक्सपांशन मैंने समझाया मैथमेटिकल टूल्स वाले पार्ट में कि ये लिखते हैं हम लोग, है ना। तो इसको क्या लिखेंगे अपन, R one plus R two upon R one R two one minus alpha equivalent delta theta. इसको क्या लिखेंगे, one by R one one minus alpha one delta theta plus one by R two, इसको लिखेंगे one minus alpha two delta theta.
ठीक है, अब ये अगर पूरा सॉल्व करोगे पिछले बार के जैसा, अभी मैं सॉल्व नहीं करता उतना, तुम अगर पूरा सॉल्व कर लोगे इसको, ओके, कैसे सॉल्व करना, पहले इसके डिनोमिनेटर सेपरेट करना, फिर आर वन आर टू से मल्टीप्लाई कर दो। ओके, सबसे पहले एक काम करो, multiply by R one R two कर दो, है ना, तो ये तो कट जाएँगे। अब इसमें से ये आर वन कट जाएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ आर टू बचेगा, इसमें से ये कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा आर वन। ओके, और फिर पूरा ओपन कर दो ब्रैकेट्स, तो फाइनल आंसर जो आएगा अल्फा इक्विवेलेंट का, ओके, अल्फा इक्विवेलेंट का फाइनल आंसर जो आएगा वो आएगा R two alpha one plus R one alpha two upon R one plus R two, ये आएगा। ठीक है, इसको सॉल्व करना है, पूरा ब्रैकेट्स ओपन करके सॉल्व करना है। ओके, तो फिर भी ठीक है, एक काम करते हैं, हम लोग सॉल्व कर ही लेते हैं। अब इतना सब किया है तो ये भी सॉल्व कर लेंगे, क्या है उसमें, <laughs> है ना, इतना सब कर लिया है तो क्यों छोड़ देना यहाँ पे। तो पहले ब्रैकेट्स ओपन कर दिया तो क्या बन गया, R one minus R one alpha equivalent delta theta plus R two minus R two alpha equivalent delta theta, that is equal to, ये ब्रैकेट्स ओपन किया आर टू से, is equal to R two minus R two alpha one delta theta, ये ब्रैकेट के ओपन किया आर वन से तो बच्चा plus R one minus R one alpha two delta theta, R one R one cancel हुआ, are to are to cancel हुआ, सब में से माइनस भी कैंसिल हो गया, सब में से डेल्टा थीटा भी कैंसिल हो गया, भग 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 कैंसिल हो गए सब। <laughs> तो बचा यहाँ पे R one alpha equivalent, R two alpha equivalent, तो अल्फा इक्विवेलेंट ब्रैकेट में R one plus R two, लेकिन ध्यान से यहाँ पे क्या बचा, R two alpha one plus R one alpha two, तो alpha equivalent is equal to R two alpha one plus R one alpha two upon R one plus R two. ठीक है, पिछले बार ये फॉर्मूला क्या था सीरीज में, R one alpha one plus R two alpha two upon R one plus R two, parallel में चेंज हो जाता है। ठीक है, तो ये सारे प्रॉब्लम समझ में आए, ये सारे कंसेप्ट हैं। एक और पार्ट इसमें बचा हुआ है which is stretching of resistance and colour code, वो अपन नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। Okay, that's it.